Hello friends, good morning all of you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्ण सभी को। तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Naukri Aspirant में। आज हम डिस्कस करेंगे 25 अगस्त 2023 की DailyCurrentAffairs, जो आपके आने वाले एग्जाम एसएससी सीजीएल का हुआ, दिल्ली पुलिस का हुआ, यूपी पुलिस का हुआ, कोई भी एग्जाम हुआ, हर एग्जाम के लिए ये करंट अफेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके लिए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना फ्रेंड्स। तो चलो शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना फ्रेंड्स। यह था कल का क्वेश्चन, इसका आंसर आपसे पूछा गया था। क्वेश्चन था कि स्पेन ने किस देश को हराकर महिला फीफा विश्व कप 2023 का खिताब जीता। आंसर था इंग्लैंड को हराकर जीता। अब तक देखते हैं हम 24 अगस्त 2023 के रिवीजन क्वेश्चन। किसे नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? प्रकाश श्रीवास्तव को। पांचवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण आकलन के अनुसार अधिकतम ई सेवाएं प्रदान करने वाला राज्य कौन सा है? मध्य प्रदेश राज्य है। विश्व एथलीट संघ के उपाध्यक्ष पद पर किस भारतीय को नियुक्त किया गया है? आदिल सुमरीवाला को। किस केंद्रीय मंत्री द्वारा Bharat new car assessment programme launch किया गया है? तो ये क्या है? नितिन गडकरी के द्वारा। हाल ही में किस देश के भौतिक विज्ञानियों राक्षस डिमोन के कण अस्तित्व की पुष्टि की है? तो ये किया यूएसए ने। हाल ही में श्रेथा थाविसिन किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए हैं? तो ये चुने गए थाईलैंड के। हाल ही में 10 दिवसीय थिरुओणम महोत्सव 2023 कहाँ प्रारंभ हुआ है? केरल राज्य में। किस राज्य सरकार ने 100 साल पुरानी संगीत विरासत मेहर बैंड को पुनर्जीवित करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है मध्य प्रदेश राज्य ने। किस भारतीय क्रिकेटर को चुनाव आयोग के राष्ट्रीय आइकन के रूप में नियुक्त किया गया है? सचिन तेंदुलकर को। अमेजन वर्षावन जनजाति पिरुकुरा के अंतिम जीवित बचे लोग किस देश में मिले हैं? ब्राजील देश में। अब हम देखते हैं हमारी आज की करंट अफेयर। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, यूट्यूब पर दुनिया का सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला लाइव स्ट्रीम कौन बन गया है? तो कौन बना है सबसे ज़्यादा देखने वाला स्ट्रीम? आंसर है ए, चंद्रयान 3। कौन बना है? चंद्रयान 3। ये तो सबको पता होगा, हमारा चंद्रयान 3 जो सफलतापूर्वक चंद्रमा पर लैंडिंग कर चुका है। और वो कब किया था? 23 अगस्त 2023 को शाम छः बजकर चार मिनट पर वो उन्होंने चंद्रमा पर लैंडिंग की थी, जो सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला लाइव स्ट्रीम बन गया है यूट्यूब पर चंद्रयान 3।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखते हैं। भारत के किस राज्य में 2025 तक दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बनाया गया है? बिहार में। पेंटागन को पीछे छोड़ भारत के किस शहर में दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय भवन बनाया गया है? तो वो है सूरत में। किस राज्य के चंद्रपुर और यवतमाल जिलों को जोड़ने वाला राजमार्ग पर दुनिया का पहला 200 मीटर लंबा बाँस क्रैश बैरियर स्थापित किया गया है? यह महाराष्ट्र राज्य में। कौन सा देश दुनिया का पहला डिजिटल सरकारी बॉन्ड जारी करने वाला देश बना है? इजराइल देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला दुनिया का कौन सा देश बना है? तो कौन सा देश बना है भारत? आंसर हो जाएगा हमारे इसमें डी, चौथा देश बना है। पहला कौन था? यूएसए था, उसके बाद रूस, फिर चीन। चीन के बाद भारत भी अब सफल चंद्रमा पर सफलतापूर्वक उतरने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया है। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज देखते हैं। टिक्कों के परीक्षण के लिए केंद्रीकृत प्रयोगशाला नेटवर्क में कौन सा देश शामिल हुआ है? भारत देश। भारत की पहल के तहत कौन सा देश इंटरनेशनल बिग कैट्स एलायंस का संस्थापक सदस्य बना है? वो बना है नेपाल देश। हाल ही में तुर्की की मंजूरी के बाद कौन सा देश इकतीसवां नाटो सदस्य बना है? फिनलैंड देश। एससीओ परिषद के तेईसवें शिखर सम्मेलन में कौन सा देश नौवां स्थायी सदस्य बना है? ईरान देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंडियन कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो किस देश के साथ किए हस्ताक्षर? आंसर दीजिए। तो इसका आंसर है हमारा बी, फिलीपींस। फिलीपींस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। इंडियन कोस्ट गार्ड ने समुद्री सहयोग को बढ़ाने के लिए किया है ये। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, कौन सा देश विश्व की सबसे बड़ी आईसीयूसीन विश्व संरक्षण कांग्रेस 2025 की मेजबानी करेगा? तो वो है यूएई। कौन सा देश पारंपरिक औषधियों पर आसियान देशों के सम्मेलन का मेजबान है? तो वो है भारत देश। भारत और किस देश की नौसेना द्वारा द्विपक्षीय समुद्री साझेदारी अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो यह भारत और इंडोनेशिया देश की सेना के द्वारा। भारत ने कार्वेट आईएनएस कृपान किस देश को सौंप दिया है? वियतनाम देश को सौंप दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो क्या रख दिया है खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर? इसका आंसर हो जाएगा सी, अस्मिता महिला लीग। क्या हो गया है? अस्मिता महिला लीग हो गया। खेलो इंडिया लीग का नाम बदलकर अस्मिता महिला लीग। और ये घोषणा किसने की थी? खेल मंत्री अनुराग सिंह। खेल मंत्री अनुराग सिंह ने घोषणा की थी कि खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर अस्मिता महिला लीग किया जाएगा।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, महिला कैरिबियन प्रीमियर लीग का हिस्सा बनने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बनी है? श्रेयंका पाटिल। भारत की पहली महिला कबड्डी लीग की चैंपियनशिप कौन सी टीम बन गई है? Uma Kolkata. Major league cricket 2023 का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? तो वो किया जा रहा है अमेरिका देश में। खेलो इंडिया सीनियर राष्ट्रीय महिला खो खो लीग कहाँ आयोजित की गई है? चंडीगढ़ में। वीमेन प्रीमियर लीग में 10 विकेट से मैच जीतने वाली पहली टीम कौन सी बन गई है? यूपी वॉरियर बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना और कमेंट करके बताओ आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, ताकि आगे और भी हेल्पफुल वीडियो लेकर आए आपके लिए। क्वेश्चन है कि किस प्रसिद्ध सांख्यिकी वैज्ञानिक का एक सौ तेईस तीन वर्ष की आयु में निधन हो गया है? तो किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक का निधन हुआ है? तो आंसर है इसमें डी, सी राधाकृष्ण राव का। सी राधाकृष्ण राव एक महान गणितज्ञ और आंकड़ा शास्त्री थे और उनको हाल ही में इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक्स 2023 का पुरस्कार भी मिला था श्री राधाकृष्ण राव को, जो 103 वर्ष की आयु में अब उनका निधन हो गया है। कौन सा पुरस्कार मिला था उनको? इंटरनेशनल प्राइज इन स्टैटिस्टिक्स 2023 का पुरस्कार मिला था। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, किस प्रख्यात पार्श्व गायिका का हाल ही में निधन हो गया है? वाणी जयराम का। किस दिग्गज अभिनेता निर्देशक का सड़सठ वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? तो वो है सतीश कौशिक। मार्च 2023 में किस प्रसिद्ध बंगाली साहित्यकार का बयासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है? षष्ठीपद चट्टोपाध्याय। किस मशहूर क्लासिकल डांसर का पिचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो वो है कनक रेले। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसे C S R Times lifetime achievement award से सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सालू जिंदल को। किसे सम्मानित किया गया है? सालू जिंदल को C S R Times lifetime achievement award से सम्मानित किया गया है। और ये सी एस आर शिखर सम्मेलन अवार्ड कहाँ पर समा हुआ था? तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ था, जिसको सालू जिंदल को ये अवार्ड दिया गया। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, किस राज्य के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो वह असम राज्य के एनजीओ। किसे टेक्सास विश्वविद्यालय द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो वह है नवीन जिंदल को। मलयालम भाषा के किस विख्यात साहित्यकार को केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योतिष से सम्मानित किया गया है? तो वो है एम टी वासुदेवन नायर को। किसे हाल ही में बत्तीसवें सरस्वती सम्मान 2022 के लिए चुना गया है? तो किसे चुना गया? शिव शंकरी को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसके द्वारा लिखित the life vision and song of Kabir नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो बताइए किसके द्वारा लिखी गई है पुस्तक? तो इसका आंसर है हमारा डी, विपुल रिखी के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई है? विपुल रिखी के द्वारा the life vision and songs of Kabir नामक पुस्तक लिखी गई है। तो ये पुस्तक पंद्रहवीं सदी के कवि को प्रस्तुत की जाती है और ये पुस्तक किसके द्वारा प्रकाशित की गई है? हार्पर कॉलिंस इंडिया के द्वारा इस पुस्तक को प्रकाशित किया गया है, हार्पर कॉलिंस इंडिया के द्वारा। और लिखा किसने इस पुस्तक को? तो विपुल रिखी ने लिखा है the life vision and song of Kabir. Other important news है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित N T R a political biography पुस्तक का विमोचन किया गया है? रामचंद्र मूर्ति के द्वारा। किसके द्वारा लिखित मास्टर रेसिडेंशियल रियल एस्टेट नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो ये लिखी गई अश्विंद्र सिंह के द्वारा। किसके द्वारा लिखित भारत के वित्त मंत्री नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है? ए के भट्टाचार्य के द्वारा। किसकी आत्मकथात्मक कृति my life as a comrade का विमोचन किया गया है? तो वह के के शैलजा के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, धौलपुर करौली भारत का चौवनवा बाघ अभयारण्य बनकर तैयार, तो इसका संबंध किस राज्य से है? तो किस राज्य से है इसका संबंध? आंसर हमारा बी, राजस्थान से। धौलपुर करौली जो राजस्थान राज्य में है वो भारत का चौवनवा बाघ अभ्यारण्य बनकर तैयार हो गया है। तो कहाँ है ये? राजस्थान राज्य में। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, किस राज्य में सीएनजी से संचालित देश की पहली टॉय ट्रेन शुरू की गई है? राजस्थान राज्य में। टीआईई राजस्थान की पहली महिला अध्यक्ष कौन बन गई है? शीनू झावर। किस राज्य की रहने वाली नंदिनी गुप्ता ने फेमिना मिस इंडिया 2023 का खिताब जीता है? तो वो जीता राजस्थान में। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने किस शहर में सुशोभित मां अभियान का उद्घाटन किया है? कोटा, राजस्थान में। किस राज्य केंद्रशासित प्रदेश ने टीचर इंटरफेस फॉर एक्सीलेंस कार्यक्रम शुरू करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो दिए राजस्थान राज्य सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस राज्य द्वारा स्टूडेंट पुलिस कैडेट स्कीम की शुरू किया गया है? तो किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया इसको? आंसर हो जाएगा हमारा ए, पंजाब राज्य के द्वारा। पंजाब राज्य के द्वारा। पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? भगवत सिंह मान। भगवत सिंह मान ने राज्य में पंजाब राज्य में स्टूडेंट पुलिस कैडेट स्कीम की शुरुआत करने की शुरुआत करने की घोषणा की है।
अदर इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वृक्ष संपदा योजना शुरू की है? तो किया छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मिशन लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट शुरू किया है? असम राज्य ने। किस राज्य सरकार द्वारा मानव हाथी संघर्ष रोकने के लिए गज मित्र पहल प्रारंभ की है? तो किया पश्चिम बंगाल राज्य सरकार के द्वारा। किस राज्य में मत्स्य पालन, पशुपालन, डेयरी मंत्रालय के द्वारा सागर परिक्रमा कार्यक्रम का चौथा चरण आयोजित किया गया है? कर्नाटक राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस शहर की मेजबानी में सातवीं एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी का आयोजन किया जाएगा? तो किस शहर में किया जाएगा ये? आंसर दीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, रांची में। झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। झारखंड की राजधानी रांची में महिलाओं के लिए एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी। कौन सा संस्करण है ये? सातवां संस्करण की मेजबानी करेगी। ये हॉकी इंडिया और झारखंड सरकार के बीच एक संयुक्त उद्यम होगा। क्या है? संयुक्त उद्यम है हॉकी इंडिया और झारखंड सरकार के बीच। अदर इंपॉर्टेंट न्यूज है, मुंबई इंडियंस ने किसे हराकर पहला डब्ल्यू पी एल 2023 फाइनल जीता है? दिल्ली कैपिटल्स को हराकर। छब्बीसवीं अखिल भारतीय वन खेल प्रतियोगिता 2023 में कौन सा राज्य ओवरऑल चैंपियनशिप बना है? छत्तीसगढ़ राज्य। किस राज्य द्वारा चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप का मेजबान है? असम राज्य का। ईरानी कप में दोहरा शतक जड़ने वाले सबसे युवा खिलाड़ी कौन बने गए हैं? यशस्वी जायसवाल बने हैं। आज का क्वेश्चन है हमारा, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है। ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया जा रहा है? तो किस देश की अध्यक्षता में किया जाएगा ये? आप सभी को इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताना है। क्या होगा राइट आंसर? सामान्य ज्ञान डोज देखते हैं अब हमारा। किस घाटी को पृथ्वी का स्वर्ग कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? कश्मीर की घाटी को माना जाता है। विश्व में सबसे अधिक कॉफी उत्पादक देश कौन सा है? ब्राजील देश है। शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि कौन सी है? जबड़े की हड्डी होती है। लघु ज्वार के समय सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी की क्या स्थिति होती है? समकोणिक होते हैं वो। बंगाल बेसिन में भौम जल अधिकतर किससे प्रदूषित होता है? तो ये होता है आर्सेनिक से। केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये स्थापना की गई थी उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में की गई थी केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना। तो फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो आप सभी को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर देना। पीडीएफ्स और नोट्स के लिए भी आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है W W W dot Naukri aspirant dot com. Thank you friends, bye bye, Radhe Radhe.